शाम की चाय के साथ कुछ खस्ता और टेस्टी स्नैक्स हो तो चाय पीने का मज़ा ही बढ़ जाते हैं। Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे, मज़े में होंगे। चलिए आज की रेसिपी शुरू करते हैं। हम ढाबे स्टाइल में बनाने वाले हैं हम बहुत ही खस्ता क्रिस्पी क्रंची मठरी। जो छोटी छोटी मठरियाँ होती हैं ना, खाने में बहुत टेस्टी लगती हैं। रेसिपी शुरू करने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट है फ्रेंड्स मेरी आपसे। अगर आप मेरे चैनल पर पहली बार हैं और मेरी वीडियो देख रहे हैं और आपने अभी तक लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री है। साथ में बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, इससे मेरी आने वाली नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगी। तो चलिए हम रेसिपी शुरू करते हैं। मठरी बनाने के लिए मैंने लिए हैं दो कप मैदा, इसे हम पहले छान लेंगे। अब आप चाहें तो यहाँ पर मैदे की जगह गेहूं का आटा ले सकते हैं। सेम प्रोसेस वही रहेगा मैदे वाला, लेकिन गेहूं के आटे से भी आप बना सकते हैं। मठरी बहुत ही खस्ता और क्रंची बनती है। मठरी खाने में बहुत टेस्टी लगती है। अब यहाँ पर हम लेंगे एक चम्मच मंगरेल। मंगरेल हम मैदे में मिलाएंगे और आधा चम्मच हम लेंगे अजवाइन। अजवाइन डालने से पेट के लिए बहुत अच्छा होता है, गैस नहीं बनती है और पाचन के लिए बहुत अच्छा होता है अजवाइन, इसलिए मैंने आधा चम्मच अजवाइन भी लिया है। आप चाहें दोनों में से एक ले सकते हैं या फिर दोनों को भी इस्तेमाल कर सकते हैं। दोनों डालने से बहुत अच्छा लगता है। मुझे मंगरेल भी बहुत पसंद है, अजवाइन भी बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, इसलिए मैंने दोनों ही डाल दिया। अब स्वाद के अनुसार हम नमक डालेंगे। तो मैंने यहाँ पर सेंधा नमक का इस्तेमाल किया है क्योंकि हमारे यहाँ सेंधा नमक ही खाया जाता है। आप जो भी नमक खाते हैं आप उसे ले सकते हैं। अब यहाँ पर मैदे में सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। पहले अच्छे से मिलाएंगे, उसके बाद हम दो कलछी भर के गरम घी लेंगे। तो घी मैंने पहले से गरम करके रखा था, दो कलछी हम डाल देंगे मैदे में और अच्छे से मोयन लगा देंगे हम। अब हमें अच्छे से मिलाना है। उसके बाद हाथों से मसल मसल के इसमें मोयन लगाना है। तो अच्छे से, जितने अच्छे से हम हाथों से मसल के मोयन लगाएंगे ना, उतनी ही बढ़िया हमारी मठरी बनेगी। तो लीजिए, मैंने इसी तरह से मसल के मोयन लगा लिया। अब चेक कर लेंगे हम, मुट्ठी बांध कर देखेंगे तो देखिए बहुत अच्छे से बन रही है ना, तब हमारा परफेक्ट मोयन लगा है। अब इसमें थोड़ा थोड़ा हम पानी डालेंगे और आटा गूंद लेंगे, लेकिन आटा बहुत टाइट होना चाहिए। जैसे समोसे के लिए हम डो बनाते हैं ना आटे का, उसी तरह से हमें बनाना है मठरी के लिए भी डो। ना बहुत गीला हो ना बहुत टाइट हो, मीडियम होना चाहिए ताकि आप बना सकें। इसे ढककर रख देंगे दस मिनट के लिए। उसके बाद हम चलिए बनाना शुरू करते हैं। फिर से हम एक बार मसल लेंगे आटे को, इस तरह से मैदे को अच्छे से मसल लेंगे। अच्छे से मसलने के बाद इसकी छोटी छोटी हम लोइयाँ काट लेंगे। अब जितनी बड़ी साइज़ की रोटी आपको बनाकर मठरी काटनी हो उसी हिसाब से लोइयाँ काट लीजिए। तो मैंने इस तरह से चाकू से थोड़ी बड़ी बड़ी साइज़ की लोइयाँ काट ली हैं ताकि हम एक एक बार में एक एक रोटियाँ बनाएं और फटाफट से काटते जाएं मठरियाँ, तो जल्दी से हमारी मठरी तैयार हो जाएगी। इसी तरह से हम सभी लोइयाँ पहले काट लेंगे और अच्छे से लोई बना लेंगे।
अब मैंने सारी लोइयाँ काट ली हैं, तो चलिए अब हम एक बड़ी सी रोटी बनाते हैं। पहले पहले रोटी एक बेलेंगे बड़ी सी, हम चॉपिंग बोर्ड के बराबर ही रोटी बेल कर इसे हम काटेंगे। तो आप जितनी बड़ी रोटी बना लेंगे एक बार में, उतनी जल्दी आपकी मठरी बनेगी। अब मठरी के लिए जो हमें रोटी बेलनी है ना, ना तो बहुत मोटी होनी चाहिए ना ही बहुत पतली होनी चाहिए। जैसे रोटी खाने के लिए हम बनाते हैं ना, उसी तरह से पतली पतली रोटियां हम बना लेंगे और चाकू से इसी तरह से लंबी लंबी स्टिक में काटेंगे। उसके बाद छोटी छोटी स्टिक में काट लेंगे। जैसे ढाबे में मिलती है ना छोटी छोटी मठरियाँ, देखने में बहुत अच्छी लगती हैं, खाने में बड़ी खस्ता रहती हैं, क्रिस्पी लगती हैं खाने में। तो बस सेम उसी तरह से हमें बनानी है ये मठरी। अब ये सारी ट्रिक मैंने हलवाई से सीखी है, बिल्कुल हलवाई स्टाइल में हम बनाएंगे इस मठरी को। इसे एक बार बनाकर रख लीजिए ना, तो पूरे एक महीने दो महीने के लिए आराम रहता है। चाय के साथ आप इंजॉय कर सकते हैं। बिल्कुल ख़राब नहीं होती है, ना ही मुलायम पड़ता है, बिल्कुल खस्ता रहती है, बिल्कुल क्रिस्पी बना रहता है और ये बहुत ही अच्छा रहता है। ये वाली मठरी इस तरह से बना लीजिए एक बार, तो कई सारी रेसिपी में आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। जब भी आपको पापड़ी चाट खाना हो तो पापड़ी में डाल सकते हैं, चाट में बहुत अच्छी लगती है मठरी, बहुत ही खस्ता लगती है खाने में, बहुत टेस्टी लगता है। इसे आप चाहें तो नमकीन में डालकर नमकीन बना सकते हैं। अब इस मठरी को आप चाहें तो मुरमुरे में डालकर खा सकते हैं, जो बहुत ही टेस्टी लगता है। चाय के साथ आप इसे एंजॉय कर सकते हैं। और इसे एक बार बनाइए, महीने भर खाइए, एंजॉय करिए और ये बिल्कुल ख़राब नहीं होगी। तो चलिए मैंने सारी मठरियाँ बना ली हैं। आगे हम गैस पर रखेंगे घी गर्म होने के लिए। घी में ही इसको हम फ्राई करेंगे। तो हमने घी गर्म कर लिया है, इसे चेक भी कर लिया है। अब इसमें हम डालते जाएंगे मठरियों को और इसे धीमे आंच में हमें सेकना है। तो धीमे आंच में इसे हम फ्राई करेंगे, इस तरह से चलाते जाएंगे धीमे आंच में और इसे हम फ्राई कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन होने तक इसे हम तल लेंगे। अब इस मठरी को जितनी धीमी आंच में आप तलेंगे ना, उतनी ही खस्ता बनेगी, बहुत ही क्रिस्पी बनती है मठरियाँ। तो धीमी आंच में ही तलना है, बहुत गैस का फ्लेम बहुत तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो जल जाएंगी और खस्ता नहीं बनेंगी। तो देखिए मैंने इस तरह से मठरी सेक ली है, बहुत अच्छे से गुलाबी गुलाबी सिक गई है। कलर देखिए कितना अच्छा लग रहा है और मठरी बहुत अच्छी बनी है। इसी तरह से हम सारी मठरियाँ बना लेंगे। तो लीजिए यहाँ पर मेरी मठरी हो गई है तैयार खाने के लिए। बहुत अच्छी बनी है, मैंने सारी मठरियाँ बना ली हैं। इसका कलर कितना प्यारा आया है आप देख सकते हैं ना, बहुत ही बढ़िया कलर है, बहुत ही क्रिस्पी और बहुत ही खस्ता बनी है हमारी ये मठरी और खाने में बहुत ही टेस्टी लग रही है। इसे हम पूरे एक महीने के लिए रखेंगे एयर टाइट कंटेनर में, ख़राब नहीं होगी और इसे चाय के साथ हम इंजॉय करेंगे अपने फैमिली के साथ। तो फ्रेंड्स आप भी बनाइए, खाइए और इंजॉय करिए अपने फैमिली के साथ। लेकिन इसे ठंडा होने के बाद ही हम एयर टाइट कंटेनर में रखेंगे तो बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा, बहुत अच्छा रहेगा।
तो आप भी बनाइए मठरी इसी तरह से बिल्कुल ढाबे स्टाइल में। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आती है मठरी बनाने की तो मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिएगा। पहली बार चैनल पे हैं और आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया मेरे चैनल को तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बिल्कुल फ्री है, इसके बिल्कुल पैसे नहीं लगते हैं फ्रेंड्स। और साथ में बेल आइकन क्लिक कर लीजिएगा, इससे मेरी आने वाली नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगी। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, bye bye.